क्लास टेंथ के एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर टू है हमारे सामने, जिसमें कह रहा है show that any positive odd integer ठीक है ओड इंटीजर की बात कर रहा है हमारा यहाँ पर, जो विषम संख्या होगी हमारी, ठीक है, जो टू के टेबल में नहीं आती। वो किस फॉर्म में हो सकता है? Is of the form six q plus one six q plus three and six q plus five वो हमारे इस फॉर्म में हो सकता है, जहाँ पर हमारा क्यू क्या होगा? क्यू इज़ सम इंटीजर जहाँ पर हमारा जो क्यू है वो क्या कोई इंटीजर होगा, ठीक है, one two three four five जो भी हो सकता है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, लेट कर लेंगे कि ए हमारा, let a be any positive integer, a हमारा कोई पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है, मैं बॉक्स में बंद कर देता हूँ ए को ताकि आपको साफ दिखे। ए हमारा कोई पॉजिटिव इंटीजर है और बी की वैल्यू लेट कर लेंगे हमारी सिक्स, जो भी हमारा क्यू के क्यू के मल्टीपल में होगा, यहाँ पर भी सब में क्यू के मल्टीपल में क्या है सिक्स, तो उसी को लेट कर लेंगे बी की वैल्यू हमारी सिक्स। तो यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, तो by Euclid division algorithm, Euclid division algorithm क्या होता है हमारा, a equals to a equals to b q plus में आर, ठीक है, ये बी क्यू प्लस में आर को आप देखोगे तो आपको ये फॉर्म कुछ इसी तरह दिखेगी, ठीक है, बी की वैल्यू हमने लेट की है सिक्स, तो बी क्यू प्लस में आर, रिमाइंडर हो जाएगा हमारा आर, और आर अगर हम यहाँ पर इसी को आगे करें तो वेयर आर की वैल्यू हमारी क्या होती है, आर की वैल्यू क्या होगी हमारी, आर इक्वल्स टू ज़ीरो और greater than zero and less than b, ठीक है। तो आर की वैल्यू क्या होती है हमारी, या तो ज़ीरो के इक्वल होगा या बी से छोटा, बी से छोटी जितनी भी वैल्यू होंगी पॉसिबल वैल्यूज वो आर की हो जाएंगी। तो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ आर, तो हमारी पॉसिबल वैल्यूज क्या होंगी आर की, आर की वैल्यू क्या हो सकती है हमारी इक्वल टू ज़ीरो, ज़ीरो होगी, ठीक है, और बी से स्मॉलर देन बी, बी है हमारा सिक्स, तो बी से कम कम क्या वैल्यू होती है हमारी one two three four five, ये सारी हमारी आर की वैल्यूज हो जाएंगी, ठीक है। अब when r equals to zero, अगर हमारी आर की वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है, देयरफॉर सॉरी देन, तो अगर हमारी आर की वैल्यू ज़ीरो है तो हमारा ए, ए क्या होगा हमारा, ठीक है, ए क्या होगा हमारा बी क्यू, ठीक है, बी है हमारा सिक्स, तो सिक्स क्यू है हमारा एज इट इज प्लस में आर, आर की वैल्यू ज़ीरो देन ज़ीरो, तो ये क्या आ जाएगा हमारा, ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारा a equals to six q, ठीक है, और ये क्या होगा हमारा, ये होगा हमारा इवन, ठीक है। अगर हम सिक्स को, सिक्स का टेबल लिखेंगे, अगर हम सिक्स ट्वेल्व एटीन और ट्वेंटी फोर एज इट इज अगर हम इसका टेबल आगे लेके जाते हैं तो ये क्या होगा हमारा, मतलब अगर हम किसी को सिक्स कोई।
इंटीजर है ए उसको सिक्स से डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, और हमारा रिमाइंडर कुछ भी नहीं बच रहा तो हमारे सभी क्या होंगे? सिक्स का टेबल जो होता है कहीं तक भी जाएगा, वो क्या होगा हमारा? इवन ठीक है तो ये हो गया हमारा इवन ठीक है। इसी तरह अगर आर की वैल्यू हमारी r equals to one then a equals to six q plus में वन और ये क्या होगा हमारा ओड ठीक है। ओड किस तरह से होगा? सिक्स के टेबल में हमारा कोई भी सिक्स का मल्टीपल होगा हमारा, उसमें अगर वन प्लस कर देंगे, सिक्स में वन प्लस कर देंगे सेवन और ट्वेल्व में वन प्लस कर देंगे ओड, एटीन में वन प्लस कर देंगे नाइनटीन जो कि ओड है, ऐसे ही कोई भी हमारा सिक्स का मल्टीपल होगा, उसमें अगर वन प्लस कर देंगे तो ओड हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह आर की वैल्यू अगर टू होगी तो a equals to six q plus में टू, अगर आर की वैल्यू हमारी थ्री है तो a equals to six q plus में थ्री, ये होगा हमारा इवन ठीक है। इसको भी आप ऐसे ही चेक कर सकते हैं। अगर सिक्स के टेबल में कोई भी क्यू हमारा इंटीजर है, सिक्स वन ज़ा टू ज़ा थ्री ज़ा फोर ज़ा जो भी होगा उसमें टू, सिक्स में टू प्लस करेंगे हमारा एट इवन, ट्वेल्व में टू प्लस करेंगे फोर्टीन इवन, एटीन में टू प्लस करेंगे वो भी हमारा ट्वेंटी इवन हो जाएगा। और ये अगर थ्री प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा ओड, ठीक है। ऐसे ही आर की वैल्यू अगर हमारी फोर होगी तो a equals to six q plus में फोर, ये होगा हमारा इवन, ठीक है। और आर की वैल्यू अगर फाइव होगी तो a equals to six q plus में फाइव, और ये होगा हमारा ओड, ठीक है। तो हमें क्या शो करना था कि हमारा कोई भी ओड इंटीजर है, ठीक है, ओड इंटीजर किस फॉर्म में हो सकता है, six q plus one, six q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा ये इंटीजर जो होगा ए, ये ओड होगा, ये सिक्स क्यू प्लस वन की फॉर्म में है, ये सिक्स क्यू प्लस थ्री की फॉर्म में, ये भी ओड है, और सिक्स क्यू प्लस फाइव जो है ये भी ओड है। तो हम क्या कह सकते हैं, तो हम कह सकते हैं then any positive odd integer is in the form of six q plus one, six q plus three and six q plus five, ठीक है। तो ये हमने शो कर दिया है यहाँ पर। ये सभी हमारे जो आएंगे, कोई भी हमारा ओड इंटीजर होगा वो हमारा six q plus one, six q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव की फॉर्म में हो सकता है।